तो देखिए, सेमीफाइनल में सुरमा, मेरे साथ खेल संपादक विवेक भी जुड़ चुके हैं मेरे साथ। देखिए, खेलों का महाकुंभ है, यानी ओलंपिक में नौवें दिन भी भारतीय खिलाड़ी धूम मचा रहे। आज भारत के लिए पेरिस ओलंपिक से एक बड़ी और अच्छी खबर सामने आई। आपको बता दें, सबसे पहले बड़ी खबर, ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम की शानदार जीत। ओलंपिक के सेमीफाइनल में भारतीय हॉकी टीम भारत ने ब्रिटेन को पेनल्टी शूट आउट में हराया और ब्रिटेन को पेनल्टी शूट आउट में चार दो से हार का सामना करना पड़ा। श्रीजेश जीत के हीरो रहे, स्टार गोलकीपर, शूट आउट में गोल बचाया और भारत तैंतालीस मिनट तक दस खिलाड़ियों के साथ खेला हमारी टीम ने। देखिए, भारतीय टीम दस खिलाड़ी से खेली, फिर भी फुल टाइम तक स्कोर एक एक पर रोका और फिर पेनल्टी शूटआउट में ब्रिटेन को चार दो से हमारी टीम ने हरा दिया। तो ये बड़ी और अच्छी खबर जो पेरिस ओलंपिक से सामने आई, भारतीय हॉकी टीम की ये शानदार जीत, और इसी की उम्मीद तो लगातार की जा रही थी। ओलंपिक के सेमीफाइनल में भारतीय हॉकी टीम पहुंच चुकी है।
भारत ने ब्रिटेन को चार दो से हरा दिया पेनल्टी शूटआउट में और इसी के साथ भारत जो है अब ओलंपिक्स हॉकी के सेमीफाइनल में पहुंच चुका है, जहां पर उनका सामना या तो अर्जेंटीना से होगा या जर्मनी से होगा। उस मैच का हमको इंतजार करना होगा, लेकिन जो इंतजार यहां पर हम भारतीय फैंस ने किया था कि एक अच्छा प्रदर्शन यहां देखने को मिले, वो यहां देखने को मिला। क्यों ये जीत बहुत ज्यादा खास है? क्योंकि तैंतालीस मिनट जो है भारत की हॉकी टीम ने सिर्फ दस लोगों के साथ खेली, क्योंकि अमित रोहिदास गलती से ब्रिटेन के प्लेयर पे हॉकी स्टिक मारने के वजह से उन्हें रेड कार्ड मिल गया, जिसकी वजह से वो पूरे मैच से बाहर हो गए। अगला मुकाबला भी वो खेल पाएंगे या नहीं, इस पर भी अभी फैसला लेगा, लेकिन पूरे तैंतालीस मिनट मैच पे भारत एक प्लेयर जो है वो कम से खेला, एक और प्लेयर को ग्रीन कार्ड भी मिला पूजा यहां पर, जिसकी वजह से कुछ समय और एक प्लेयर कम के साथ यहां पर खेला टीम इंडिया। लेकिन उसके बाद भी बहुत शानदार जीत, ये जीत बताती है कि आपका स्किल कितना अच्छा है, आपका एंड्योरेंस कितना अच्छा है, आपका स्टैमिना कितना अच्छा है। और आपको यह भी बताते हैं कि इस जीत के सबसे बड़े हीरो रहे गोलकीपर पी आर श्रीजेश। जी हां, वही गोलकीपर जिसने टोक्यो में भारत को ब्रॉन्ज मेडल जिताने में बहुत अहम योगदान दिलाया था। और एक बार फिर श्रीजेश जो सीनियर खिलाड़ी हैं वो आए, साथ ही साथ कप्तान हरमनप्रीत जो है जिन्होंने सबसे पहले खाता खोला भारत की टीम से, बाईसवें मिनट में उन्होंने गोल किया। उसके बाद सत्ताईसवें मिनट में ब्रिटेन ने एक एक की बराबरी भी करी है। और आपको बता दें कि उसी वजह के बाद यहां पर पूरे साठ मिनट के खेल के बाद ये दोनों ही टीमें एक एक की बराबरी पर रही, जिसके बाद ये पेनल्टी शूटआउट रहा और वहां पर एक बार फिर जो है यहां पर श्रीजेश ने यहां पर बता दिया कि वो कितने अच्छे गोलकीपर हैं इस पूरे दुनिया में। सीधा हमारे साथ जुड़ चुके हैं विजय लोकपल्ली भी और साथ ही साथ हमारे साथ वी कृष्ण स्वामी भी जुड़ चुके हैं सीधा पेरिस से। सबसे पहले स्वामी सर, आपके पास, आप वहां पर थे, पेरिस में थे, आपने वो मुकाबला देखा, क्या था सारा माहौल और कैसे रिएक्शंस और कैसे इमोशंस हैं इस भारतीय हॉकी टीम के?
देखिए, जैसे ही भारत ने चार दो से जीत हासिल की तो पूरा स्टेडियम जो है एक हर्ष और उल्लास से उठ पड़ा, क्योंकि लग रहा था कि जब रोहिदास को बाहर निकाला गया कि भारत दस प्लेयर से खेल पाएगा कि नहीं। और मगर उन्होंने जो जो रणनीति बनाई वहां पर कि जो ब्रिटेन के जो है अटैकर्स को बिल्कुल डिफेंड करते रहे, उनको अलग करते रहे। और इसमें मैं कहूँगा कि पूरे मैच में जो है श्रीजेश ने जिस प्रकार से गोलकीपिंग की वो कमाल की गोलकीपिंग की। बहुत बारी ऐसा हुआ कि अटैक में जो है सिर्फ श्रीजेश अकेले बचे थे, तो मगर उन्होंने फिर भी जो है पूरा का पूरा जो है किला जो है बिल्कुल संभाल के रखा। और किला जो था गोल जो है उन ब्रिटेन की टीम उन्होंने जब बराबरी की वो भी काफी सॉफ्ट सा गोल था, तो उसके कारण जो है बराबरी हुई।
जी
मेरा ख्याल है जो ये जो जीत है वो सिर्फ दस खिलाड़ियों के साथ ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसके कारण जो है मनोबल भारत की टीम का बहुत ऊंचा होगा, क्योंकि उन्होंने पहले भी ऑस्ट्रेलिया को हराया और अब ब्रिटेन को जो है क्वार्टर फाइनल में हराकर सेमीफाइनल में प्रवेश पाया।
जी हाँ बिल्कुल, जैसे यहाँ पर स्वामी सर ने कहा कि पहले ऑस्ट्रेलिया को हराया, उसके बाद ग्रेट ब्रिटेन यानी कि ब्रिटेन को जिन्होंने क्वार्टर फाइनल में हराया। पर विजय सर, जहां पर ये बात कर रहे हैं कि दस खिलाड़ियों के साथ हम खेले हैं, ग्यारह शॉट्स ब्रिटेन को मिले इस पूरे मैच में गोल पर, और ग्यारह के ग्यारह शॉट्स जो हैं श्रीजेश ने बहुत ही बखूबी जो है उन्होंने डिफेंड भी किया। कितना बड़ा रोल आप देखते हैं श्रीजेश का इस पूरे मुकाबले में और आगे आने वाले मुकाबले सेमीफाइनल और फाइनल में?
श्रीजेश का जो है कंट्रीब्यूशन इंडियन हॉकी को तो हमने टोक्यो में देख लिया था, अपने दम पे वो लेके गए थे टीम को आगे। और पिछले चार सालों में जो भी भारत ने हॉकी जहाँ जहाँ खेली है श्रीजेश के दम पे खेली है। और आपका गोलकीपर अच्छा होता है तो डिफेंस को कॉन्फिडेंस मिलता है, मिडफील्ड भी थोड़ा फिर आगे जाके खेलती है क्योंकि उनको पता है कि अगर चूक हो भी जाए तो हमारे पीछे एक ऐसा आदमी खड़ा है जो बॉल को अंदर नहीं जाने देगा। लेकिन विवेक भाई, यहाँ मैं ये कहूँगा कि बहुत ज़्यादा हर्षोल्लास हो रहा है कि भारत सेमीफाइनल में आ गया, पर टोक्यो में भी तो आया था। ये तो कोई <laughs> कोई बड़ा नया डेवलपमेंट नहीं है। जब भारत से उम्मीद थी कि सेमीफाइनल खेलेगा, बल्कि यह है कि अब तो जिस ढंग से टीम ने खेला ये सेमी क्वार्टर फाइनल, उनकी किस्मत थी कि कमज़ोर टीम उनके सामने आई, क्योंकि ब्रिटेन बेस्ट टीम तो नहीं है वर्ल्ड में।
जो जो हमने देखा जिस ढंग से श्रीजेश, जिस ढंग से मिडफील्ड का परफॉर्मेंस और ओवरऑल जो आपने अभी बोला कि दस खिलाड़ियों से जब आप खेलते हैं तो आप एक तरीके से अपना बेस्ट और देना पड़ता है। आपको पता है कि एक हम खिलाड़ी कम हैं, एक स्टेज पे तो नौ नौ प्लेयर्स से खेल रहे थे, तो ये I think one of the finest performances गिना जाएगा, सिर्फ इसलिए कि आपके पास पूरी टीम नहीं थी ग्राउंड पे।
जी हाँ बिल्कुल, और सबसे सर्वश्रेष्ठ परफॉर्मेंस में से एक है ये वाला मुकाबला। ब्रिटेन को भारत ने चार दो से हरा दिया है पेनल्टी शूटआउट में और इसी के साथ सेमीफाइनल पहुंच चुकी है भारतीय हॉकी टीम। स्वामी सर, क्या हम ये आप बता पाएंगे कि अमित रोहिदास पर कब एक फैसला लिया जाएगा कि वो अगले मुकाबले के लिए अवेलेबल होंगे या नहीं होंगे, और साथ ही साथ भारत का सेमीफाइनल ओपोनेंट कब तक पता चल जाएगा, वो जर्मनी है, अर्जेंटीना है, वो मुकाबला कब है और कितने देर का और इंतजार करना होगा?
देखिए, लगभग दो ढाई घंटे का इंतजार करना पड़ेगा जबकि अगला मैच जो होगा और उसमें पता लगेगा कि भारत का जो है ऑपोजिशन किसके साथ होगा सेमीफाइनल में, और वो जो है वो वो ये दर्शाएगा कि हमें क्या हमें फाइनल में जाके कम से कम रजत पदक का जरूर जो है निश्चित हो जाएगा। मगर मैं समझता हूँ कि ये टीम जिस प्रकार से खेल रही है, जिस प्रकार से इन्होंने जो है अपना जो है कॉन्फिडेंस दिखाया है कि ये टीम बिल्कुल स्वर्ण पदक तक जा सकती है। और ये जैसे खिलाड़ियों से मैंने कई बार बातचीत की पिछले कुछ दिनों में, तो उन्होंने ये भी बताया था कि हम जो है ये यहाँ पर पदक लेके आना चाहते हैं श्रीजेश के लिए, क्योंकि श्रीजेश ने जिस प्रकार से हमारी टीम को संभाला है पिछले तीन चार ओलंपिक से और अंतर्राष्ट्रीय हॉकी में, बहुत ही कमाल का है। जब जब भारत रोहिदास को बाहर निकाल दिया गया रेड कार्ड दिखाकर, तो उस पर भी जो है निश्चय जो है जो हॉकी के जो रेफरीज का पैनल है वो भी अभी तय करेगा क्या कि वो अगले मैच में खेल पाएंगे कि नहीं। मुझे लगता है कि वो खेल पाएंगे, क्योंकि जो है वो थोड़ा सा हार्श डिसीजन था, क्योंकि उनका इंटेंशन नहीं था, मगर लग लगने का लग रहा था कि लगेगा करके, तो इसलिए वो काफ़ी ही बहुत ही सिवियर और स्ट्रिक्ट डिसीजन था, और जो भारत को जो है बहुत ही कॉस्टली हो सकता है भारत के लिए। मगर जो खिलाड़ियों ने दस और फिर उसके बाद नौ खिलाड़ियों ने जिस प्रकार से पूरी टीम को संभाला, मैं समझता हूँ श्रीजेश ने आखिर में जो दो स्ट्रोक बचाए वो ऐसा है दोनों ने बाहर मारा, मगर श्रीजेश का स्किल इसमें था कि वो उन उन प्लेयर्स को बाहर तक लेके चले गए।
जी ठीक है सर, बिल्कुल सही आप कह रहे हैं। ठीक है ठीक है। अभी देखिए विजय जी का एक बार रुख कर लेते हैं। विजय जी देखिए, मोटिवेशन तो मिलता है, मनोबल तो बढ़ता है जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता है, अगर आप जीतते हैं तो मनोबल बढ़ता है। अब टोक्यो ओलंपिक से आते आते पेरिस ओलंपिक में कितना बदलाव आप देख रहे हैं इस पूरी टीम में, और साथ ही ये जो जीत आज की हुई है वो कितनी और क्यों महत्वपूर्ण है सर, आपका एनालिसिस जरा बताइए इस पर।
ये अहम जीत इसलिए है क्योंकि बार बार जब भी ओलंपिक्स होता है तो लोग ये उम्मीद रखते हैं कि हॉकी के मेडल ज़रूर आए, क्योंकि ये कहा जाता है कि बड़ा इमोशनल अटैचमेंट है हॉकी के साथ। हालांकि नीरज चोपड़ा ने भी आपको दिखा दिया है कि एक इंडिविजुअल भी आपको गोल्ड मेडल ला के दे सकता है। और जैसे स्वामी ने कहा कि इस टीम से गोल्ड की उम्मीद है, इस टीम से एक हॉकी रिवाइवल की उम्मीद है, क्योंकि यहाँ पे मेडल आएगा, आप जो है बैक टू बैक जब मेडल लाते हैं तो गेम को भी बहुत सपोर्ट मिलता है। और हमने देखा है इस गेम में जो कोचेस, जो फेडरेशन ने काम किया बहुत बेहतरीन। यहाँ पे स्वामी आप देखिएगा जो कोचेस रहे हैं, पैडी अपटन एक मेंटल स्ट्रेंथ जो उन्होंने जिस ढंग से उनको लाया गया, वो साफ झलक रहा है कि खिलाड़ी मेंटली बहुत स्ट्रांग है, चूक नहीं रहे हैं। जब उनको मेन जहाँ पे बेस्ट खेलना है वो खेल रहे हैं। और ख़ास करके।
जी हाँ, जहां वो बेस्ट खेलना है उनको वहां वो खेल रहे हैं। मेंटली स्ट्रांग है हमारी भारतीय हॉकी टीम, लेकिन मेंटली स्ट्रांग यहां पर lakshya sen को भी होना पड़ेगा, क्योंकि lakshya sen अपना सेमीफाइनल मुकाबला फिलहाल खेल रहे हैं world number two Olympic champion Axelsen के साथ। और आपको यह भी बता दें कि पहला गेम वो जीतते जीतते हार गए, दूसरे गेम में भी वो सात शून्य से आगे थे एकलसन के खिलाफ, लेकिन अब जो है बारह बारह के बराबरी पर आ चुके हैं। और इसीलिए अब सबकी नजरें जो है हॉकी टीम के साथ साथ अब सबकी नजरें lakshya sen भी है कि क्या lakshya sen अपने लक्ष्य तक पहुंच पाएंगे। दीपा।
बिल्कुल, और इसी के साथ ही आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, विजय सर आपका भी और आ, स्वामी सर आपका भी, और साथ ही विवेक आपका भी शुक्रिया। इसी के साथ ही अब पेरिस ओलंपिक पर पूरे हिंदुस्तान की निगाहें लगातार बनी हुई हैं।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP News आपको रखे आगे।